नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sahitrade इस चैनल के ऊपर। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त सचिन। आज हम बात करेंगे Upstox एप्लीकेशन अगर आप यूज़ कर रहे हैं और options trading आप करना चाहते हैं लेकिन ऑप्शन की स्ट्रेटजीज आपको यूज़ करना नहीं आता है, आप बिगिनर हो, तो Upstox आपके लिए लेकर आया है निफ्टी और बैंक निफ्टी में रेडीमेड ऑप्शन strategies. जी हाँ, ऑप्शन का नया वर्जन आपको यहाँ पे अपडेट करना पड़ेगा। जो पुराना अपडेट है उसमें ये फैसिलिटी नहीं है, तो अपडेट कीजिएगा। अगर आपका Upstox में ये वर्जन, ये जो फीचर है नहीं दिखाई दे रहा तो आपको यहाँ पे जो है अपडेट करना पड़ेगा। तो किस तरीके से इसे यूज़ करना है, क्या इसके सारे चीज़ें हैं, वो हम डिटेल में देखने वाले हैं। तो चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को एंड तक देखो। सबसे पहले तो हम यहाँ पे जाएंगे ऑर्डर्स के सेक्शन में, हमें यहाँ पे जाना है। ऑर्डर्स के सेक्शन में जैसे ही आप जाते हो तो यहाँ पे आपको रेगुलर एमटीएफ, बास्केट, जीटीटी और स्ट्रेटजी, ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है इसको आपको ओपन करना है। और यहाँ पे लिखा होगा अगर आपने कोई स्ट्रेटजी बनाई है तो स्ट्रेटजी यहाँ पे दिखाई देगी। अगर आप रेडीमेड स्ट्रेटजी ऑप्शन की यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। Get readymade strategies for Nifty and bank Nifty, आप इस पर भी ऊपर क्लिक कर सकते हैं। ये पूरा यहाँ पे उनका जो डिटेल है वो आपको देखने के लिए मिलेगा, इसके बेनिफिट्स और कैसे चूज़ करनी है इसका पूरा एक थोड़ा सा एक मैनुअल आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और उसके बाद निफ्टी के ऊपर आपको अगर स्ट्रेटजीज करनी है तो यहाँ पे देख सकते हैं। अब क्या चीज़ें हैं, निफ्टी करंट स्पॉट प्राइस यहाँ पे दी गई है। Predict how Nifty 50 will move next week. अब वीक की जगह पे आप मंथ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, टू वीक्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जो एक्सपायरी आपको सिलेक्ट करनी है वो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे मंथली एक्सपायरी सिलेक्ट करूँ या फिर 21 दिसंबर की एक्सपायरी सिलेक्ट करता हूँ, मंथली एक्सपायरी अभी दी नहीं है क्योंकि नवंबर की मंथली एक्सपायरी अभी होना बाकी है, वो 30 तारीख को होगी। तो मैं यहाँ पे 4 वीक के बाद निफ्टी का परफॉर्मेंस कैसे होगा ये अगर प्रिडिक्ट करता हूँ और मुझे अगर लगता है कि ये बुलिश रहने वाला है तो मैं बुलिश स्ट्रैटेजी की तरफ जा सकता हूँ। तो यहाँ पे मुझे सिलेक्ट करनी होगी 21 दिसंबर की स्ट्रैटेजी। तो यहाँ पे कोई भी स्ट्रैटेजी इन्होंने नहीं दी है। हम 30 नवंबर की सिलेक्ट करते हैं, जितना पास रहोगे उतना स्ट्रैटेजी इनके पास अवेलेबल रहेगी। मैंने 4 वीक के बाद का सिलेक्ट किया था तो कोई भी स्ट्रैटेजी यहाँ पे नहीं दिखाई दी थी। जैसे ही मैंने 30 नवंबर की स्ट्रैटेजी सिलेक्ट की तो यहाँ पे बहुत सारी 3 स्ट्रैटेजी, बहुत सारी नहीं है, हाई रिस्क ऑप्शन स्ट्रैटेजी भी यहाँ पे आ सकती है जिसको आप देख सकते हैं, लो रिस्क वाले भी देख सकते हो। हम अभी जो देख रहे हैं वो लो रिस्क वाली स्ट्रैटेजी देख रहे हैं जिसमें रिस्क बहुत कम होगा, जहां पे आपको पता चलेगा कि अगर आप इस स्ट्रैटेजी में इन्वेस्टमेंट या फिर स्ट्रैटेजी करना चाहते हो, लगाना चाहते हो स्ट्रैटेजी को, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितनी है, उसके बाद आपको कितना फंड रिक्वायरमेंट है ये स्ट्रेटेजी करने के लिए, अगर लॉस होगा तो मैक्सिमम लॉस कितना होगा, प्रॉफिट होगा तो मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा, ये पूरी डिटेल्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। इस छोटे से एरो को ओपन करते ही ये पर्टिकुलर स्ट्रेटजी कौन सी है वो आपको यहाँ पे पता चलेगा और किस तरीके से Trade डिटेल्स देखने हैं इसके लिए आपको यहाँ पे पता चलेगा। तो ये पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी में क्या करना है आपको, एक लॉट आपको 19,850 का बाय करना है और एक लॉट 19,900 का सेल करना है। सो, ये स्ट्रेटेजी हो गई आपकी, ये बनी बनाई दी गई है इन्होंने। तो इसके लिए आपको फंड रिक्वायरमेंट कितनी है वो भी बोला गया है। अभी फंड मेरे पास नहीं है तो छब्बीस सत्ताईस हज़ार का फंड यहाँ पे लगने वाला है। और अगर यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस का एनालिसिस भी दिया है, दिया गया है, पच्चीस हज़ार दो सौ बीस रुपये का आपको यहाँ पे फंड लगने वाला है। निफ्टी अगर 19,900 के ऊपर जाएगा तो इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में आपको तेरह सौ बावन रुपये का प्रॉफिट होगा और निफ्टी अगर 19,850 के नीचे रहेगा तो आपको ग्यारह सौ सैंतालीस रुपये का नुकसान होगा। अब इसका पे ऑफ चार्ट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ब्रेक इवन कहाँ पे है, ये थोड़ा सा अलग टाइप का पे ऑफ चार्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं निफ्टी अगर 19,850 से नीचे जाएगा तो आपको लॉस कितना कितना होने लगेगा। 19,800 के नीचे जितना भी निफ्टी जाएगा लॉस आपका सेम रहेगा, यहाँ पे लिमिटेड लॉस आपका होने वाला है। और 19,800 900 के ऊपर अगर निफ्टी जाता है तो आपका जो प्रॉफिट होगा वो यहाँ पे सेम रहने वाला है, इससे ज़्यादा आपको प्रॉफिट नहीं होगा। तो ये लिमिटेड लॉस और लिमिटेड प्रॉफिट वाली स्ट्रेटजी आपको यहाँ पे दिखाई जाती है, बताई जाती है। इसे बुल कॉल स्प्रेड बोला जाता है। और अगर आप इससे भी अलग कोई स्ट्रेटजी ट्राई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दूसरी स्ट्रेटजी देख सकते हैं, जिसमें इन्होंने क्या किया है, 19,850 का कॉल बाय किया है और 19,950 का कॉल सेल किया है। तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉफिट आपको दिखाई दे रहा है और थोड़ा सा ज़्यादा लॉस भी आपको दिखाई दे रहा है। इसका पे ऑफ ग्राफ भी अलग तरीके से होगा। सेम चीज़ आप कर सकते हो हाई रिस्क ऑप्शंस में। हाई रिस्क ऑप्शन में आपको अनलिमिटेड प्रॉफिट होगा और मैक्सिमम लॉस यहाँ पे 6800 का दिया गया है। If Nifty close below 19,800 you will lose 6800। बहुत इंग्लिश और hindi मिक्स कर दिया मैंने, कोई बात नहीं, समझने वाले समझ जाएंगे, हमारे दोस्त लोग जो वीडियो देखते हैं वो समझ जाएंगे। तो इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में आपको क्या करना है, एक कॉल डायरेक्टली बाय करना है। सिंपल स्ट्रेटजी। हाई रिस्क मतलब आपको कॉल बाय करना है, जितना लॉस होगा वो आपने प्रीमियम जितना दिया है वही आपका ज़्यादा से ज़्यादा लॉस होगा, लेकिन अगर बढ़ जाता है तो आपको अनलिमिटेड प्रॉफिट हो सकता है। तो ये एक नेकेड कॉल बाय वाली स्ट्रेटजी इन्होंने दी है। उसके बाद अगर कोई और स्ट्रेटजी देखना चाहते हो तो सेम उन्होंने यही किया है, सिर्फ स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे चेंज किया है।
उसके बाद वाली स्ट्रैटेजी भी हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है, जिसमें भी उन्होंने स्ट्राइक प्राइस चेंज किया है, तो उसमें आपको थोड़ा कम लॉस होगा और जो भी प्रॉफिट होगा वो अनलिमिटेड होगा। तो ये हाई रिस्क वाली और लो रिस्क वाली जो स्ट्रैटेजीज है वो आप देख सकते हैं। हमने बुलिश व्यू रखा था, आप अगर बेरिश व्यू रखना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। बेरिश व्यू में अभी कोई स्ट्रैटेजी अवेलेबल नहीं है और हाई रिस्क और लो रिस्क में कोई भी स्ट्रैटेजी हमारे पास यहाँ पे नहीं है। लेकिन जैसे ही हमने सात दिसंबर की यहाँ पे एक्सपायरी सिलेक्ट की, तब हमें यहाँ पे कुछ स्ट्रैटेजीज दिखाई दे रही है, जिसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो हमें पता चलता है कि हमें पुट में यहाँ पे डील करनी है। एक पुट बाय करना है, एक पुट सेल करना है। तो इस तरीके से ये स्ट्रैटेजी इन्होंने बना के दी है, जिसमें आपको लॉस होगा तो नौ सौ दो रुपये का होगा, प्रॉफिट होगा तो सोलह सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट होगा। तो ये रेडीमेड स्ट्रैटेजीज आप ले सकते हो। और वोलाटाइल मार्केट रहेगा तो क्या स्ट्रैटेजी यूज़ करनी है वो भी यहाँ पे दिया गया है। एक कॉल एक पुट बाय करो तो आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे पता चलती है। अगर मार्केट यहाँ पे न्यूट्रल रहेगा तो क्या स्ट्रैटेजीज यूज़ करनी है वो भी आपको यहाँ पे पता चलेगा। यहाँ पे आपको स्प्रेड बनाना होता है फोर लेग्स का, एक पुट आपको बाय करना है, एक कॉल बाय करना है, कॉल सेल करना है, एक पुट सेल करना है। इसे बटरफ्लाई स्प्रेड बोला जाता है, जिसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाए हुए हैं। ऑप्शन स्ट्रेटजीज के ऊपर बहुत सारे वीडियोस मेरे अवेलेबल है जो जाके आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने डिटेल एनालिसिस किया है पे ऑफ चार्ट के साथ। तो वो वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मैं दे दूंगा और वो वीडियो आप देख सकते हैं, आपको डिटेल जानकारी मिल जाएगी कि पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी किसके काम आती है। तो ये है ऑप्शन स्ट्रेटजीज रेडीमेड यूज़ करने का तरीका। अगर आप बैंक निफ्टी में इसे यूज़ करना चाहते हैं तो बैंक निफ्टी में भी यूज़ कर सकते हैं। सेम आपको बैंक निफ्टी में नेक्स्ट वीक का या दो वीक्स बाद का आपको प्रिडिक्शन करना होता है। न्यूट्रल मार्केट के लिए क्या स्ट्रेटजी है, किस तरीके से कॉल और पुट आपको बाय करने हैं, उसके लिए आपको फंड कितना लगेगा, लॉट कितने का होता है, मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा, मैक्सिमम लॉस कितना होगा, ये सारी डिटेल्स आपको Upstox पहले ही बना के देता है। तो अगर आप ये यूज़ करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ ये बैंक निफ्टी और निफ्टी के लिए है, किसी स्टॉक के लिए अभी तक इन्होंने बनी बनाई स्ट्रेटजीज दी नहीं है। तो अगर आप बैंक निफ्टी और निफ्टी में ट्रेड करना पसंद करते हैं और ऑप्शन स्ट्रेटजीज के साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है और ये फीचर सिर्फ आपके लिए है। ये फीचर अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, समझा है पूरा तो लाइक करना और शेयर करना। अभी भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। बाकी मैंने जैसे बताया कि ऑप्शन स्ट्रेटजीज अगर आपको सीखनी है तो मेरे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है जो कि आप चैनल पे जाके देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। उसके अलावा अगर आप टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी प्राइस सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये है।
तो महंगा वाला कोर्स नहीं है, सस्ते में आपको यहाँ पे सारी चीज़ें सीखने के लिए मिल जाएगी, जिसमें मैं चार्ट पैटर्न्स, कैंडलस्टिक पैटर्न्स और कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स के ऊपर आपको बहुत सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो अगर आप मेंबर बनना चाहते हैं तो वन नाइन्टी नाइन रुपी में ज्वाइन कीजिए और जो हमारा कोर्स है उसका मज़ा उठाइए। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और Upstox में अकाउंट नहीं ओपन किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाके अकाउंट ओपन कर सकते हो। धन्यवाद।